दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर एक व्यक्ति और उसके साथ में एक लड़की की फ़ोटो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। फ़ोटो में दावा किया जा रहा है कि जो व्यक्ति है उसकी उम्र 45 साल है और जो लड़की है उसकी उम्र 11 साल है। 45 साल के व्यक्ति ने 11 साल की लड़की से शादी कर ली। दावा ये भी किया जा रहा है कि जो 45 साल का व्यक्ति है उसने लड़की की माता को कुछ पैसे दिए हुए थे उधार में, लगभग दो लाख रुपए। माँ वो पैसे नहीं चुका पाई, जिसकी वजह से उन्होंने उस लड़की से शादी कर ली। जब जांच पड़ताल शुरू हुई तो कुछ मामला इस तरीके से निकला। दरअसल व्यक्ति के घर में वो लड़की जिसका नाम संध्या है और आदमी का नाम है महेंद्र। महेंद्र के घर में संध्या पिछले तीन महीने से रह रही थी और दो महीने पहले उन्होंने घर के अंदर ही शादी कर ली थी, जिसमें कोई भी पंडित वहां बुलाया नहीं गया था। हालांकि महेंद्र, जिसकी उम्र 45 साल है, वो पहले से शादीशुदा है और 15 साल पहले उसकी शादी हुई थी, जिसकी इसकी पत्नी का नाम चंदा है। इसके फिलहाल दो बच्चे हैं, जिनमें से एक बच्चा अपाहिज है। दो महीने शादी के बाद लड़की इसी व्यक्ति के साथ इसी के घर पर रह रही थी, लेकिन जब मामले ने तूल पकड़ा तो व्यक्ति उस लड़की को लेकर वहां से भाग गया। लेकिन जब व्यक्ति के हाथ, पुलिस के हाथ व्यक्ति तक पहुंचे, यानी कि महेंद्र तक पहुंचे, तो मामला कुछ इस तरीके से निकला। दरअसल मां ने दावा किया था कि व्यक्ति से उसने कुछ उधार लिया था दो लाख रुपए, पर वो व्यक्ति को नहीं चुका पाई, तो उसके बदले में उसने, महेंद्र ने उसकी बेटी संध्या से शादी कर ली और माता ने भी करा दी। लेकिन जब अंदर की स्टोरी पता लगी तो महेंद्र ने जो स्टोरी बताई वो कुछ अलग ही निकली। संध्या और महेंद्र से जब अलग-अलग करके पूछताछ की गई तो संध्या ने बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं था, मेरी माँ खुद मुझे इस व्यक्ति के यहाँ छोड़कर गई थी और मेरी शादी इस व्यक्ति से बिना किसी पैसों के हुई है। महेंद्र ने बताया कि तीन महीने पहले जो औरत है, यानी कि संध्या की माँ है, वो संध्या को मेरे घर पे छोड़ के गई कि तुम इससे शादी कर लो, पर मैंने उस वक्त नहीं माना। लेकिन दो महीने बाद, एक महीने बाद मैंने संध्या से शादी कर ली, ये सोचकर कि चलो कोई बात नहीं। लेकिन उस शादी में मैंने ना तो कोई पैसे लिए और ना ही दिए, ये बातें झूठी है। लेकिन शादी के कुछ टाइम बाद संध्या की माँ ने मुझे फ़ोन करा और दो लाख रुपए देने की मांग की कि मुझे दो लाख रुपए दो। जब मैं पैसे नहीं दे पाया तो इस मामले को इस तरीके से उछाल दिया गया। मुझे नहीं पता था कि लड़की से इस तरीके से शादी करना गैर कानूनी है। महेंद्र पेशे से एक ऑटो ड्राइवर है, जिसके माली हालत बिल्कुल भी सही नहीं है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या 45 साल के आदमी को इतना नहीं पता कि दूसरी शादी करना हिंदू धर्म के अंदर गैर कानूनी माना जाता है? क्या उसको नहीं पता था कि 11 साल की लड़की से शादी करना गैर कानूनी माना जाता है? महेंद्र का कहना यह है कि जब उसने संध्या से शादी की थी तो उसको ये बताया गया था कि संध्या की उम्र 16 साल है, लेकिन न्यूज़ चैनल से उसे पता चला कि संध्या की उम्र 11 साल है।
जब महेंद्र की पत्नी चंदा से ये सब बातें पूछी गई तो चंदा ने भी ऐसा ही कहा कि लड़की की उम्र 16 साल है और वो हमारे घर पर ही रहती थी, किसी पंडित के बिना ही ये शादी हुई है। यहाँ तक कि चंदा ने जो प्रेस रिपोर्टर वहाँ गए हुए थे उनसे रिक्वेस्ट भी की कि मेरे पति को छोड़ दिया जाए और उसको यहाँ पर वापस भेज दिया जाए। जो भी मामला है उसमें 11 साल की लड़की की ज़िंदगी तो बर्बाद हुई है, साथ में जो चंदा है, जो उनकी पत्नी है, महेंद्र की पत्नी है, वह काफ़ी सीधी सादी है, उसकी भी ज़िंदगी साथ में उसके अपाहिज बच्चे की सबकी ज़िंदगी इस चीज़ में बर्बाद हो चुकी है। यह पहला मामला नहीं है जब कहीं पर किसी भी स्टेट में इस तरीके की घटना हुई है। ऐसी घटना बार बार सामने आती रही है और ऐसा होता रहता है। कई बार ये चीज़ें सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती है और कई बार ये चीज़ें दबा दी जाती है। इस मामले में जब भी कोई रिपोर्ट आएगी, जब भी कोई नई अपडेट आएगी, हम आपको खबर ज़रूर करेंगे। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you so much.